नमस्कार दर्शको आज का हमारी चर्चा का विशा है कि ट्यूबों की जांच कैसे की जाती है या जिसको हम HSG टेस्ट पोलते हैं यह कैसे किया जाता है और ट्यूबों के जांच के और कौन से तरीक है ट्यूबों की जान्ट से पहले मैं ये बताना चाहूंगी कि ट्यूबों की जान्ट जो है वो सिरफ इतना ही बता पाती है कि ट्यूब खुली है या बंद है मगर कोई भी ऐसा टेस्ट नहीं है जो ये बता पाए कि क्या ट्यूब अपना काम कर रही है या नहीं कर रही है ट्यूब का काम जाकर अंडे को उठाना होता है अब ट्यूबों के जो भी टेस्ट होते हैं उसमें हम पीछे से पानी डाल रहे हैं आगे से चेक कर रहे हैं कि निकल गया की नहीं तो ऐसा जो टेस्ट है वो सिर्फ यहीं बता पाता है कि यह pipe खुली है यह बंध है मगर tube का जो function रहता है, जो tube का function यह है कि जा कर अंडे को उठाना है वह हो रहा है या नहीं हो रहा है, ऐसी जांच जो है अभी भी science के द्वारा संभव नहीं है अब tube की जांच जो है वो दो तरीके की होती है हम पहले एक ultrasound करते हैं जिससे हम यह जान लेते हैं कि ultrasound बिल्कुल normal है और हम simple test से tube की जांच कर सकते हैं यानि कि ultrasound में किसी भी तरह की कोई भी rosoli या cyst या कुछ भी नजर नहीं आ रहा है तो हम इसको simple method से tube के जांच के लिए भेज देते हैं अब simple जो test है उसको hsg या hysterosalpingography कहा जाता है बहुत सारे patient hsg या tube के test से बहुत जादा डरते हैं वे लेडीज आपस में बातें करती हैं और एक दूसरे को डरा देती हैं कि ये जो tube का test है इसके बाद मेरा शरीर खराब हो गया या ये tube का test में बहुत जादा दर्द हुई या tube का test है उससे infection होने का डर रहता है पेट में पानी भरने का डर रहता है तो हमारे पास बहुत सारे patient ऐसी शंका लेके आते हैं कि हमारे बहुत साल हो गए शादी को बेबी नहीं हो रहा हमने कभी tube में चेक नहीं कराई क्योंकि हम इस चीज से डर गए कि हमें tube में चेक करवाने से डर लगता है तो जो tube में चेक करवाने का test है ये जो बहुत simple test होता है इसमें हम एक radio opaque dye रेडियो पे डाई का मतलब है जैसे x-ray में हमारी हड़ी नजर आती है वैसी ही dyed नजर आएगी मीन्स बिल्कुल सफैद नजर आएगी ऐसी dye जो है वो हम बच्चेदानी के अंदर डालते हैं और हम x-ray ले ले लेते हैं जिससे हम चेक कर लेते हैं कि क्या ये dye बच्चेदानी से होते हुए ट्यूबों में चली गए और इसे में बहुत सारी जानकारी मिलती है कि बच्चेदानी की शेप कैसी है क्या ट्यूबे नॉर्मल साइज की हैं फूली हुई तो नहीं है और ट्यूबों में से जो डाई बाहर निकल रही है क्या वे अच्छे से फैल रही है या वे एक ही जगा पर जाकर रुक रही है तो ट्यूबों का जो डाई का टेस्ट है जो वो काफी ज़ादा इंफर्मेशन देता है पेल्विस के बारे में या बच्चेदानी और आसपास की स्ट्रॉक्चर के बारे में यह टेस्ट जो है इसमें जादा तर दर्द तब होती है जब यह डाई डाली जाती है यह डाई अगर ऑपरेशन थेटर में या एक अच्छे सेंटर में एसेप्टिक कंडिशन यानि की साफ सफाई के साथ डाली जाए तो इसमें इंफेक्शन का रिस्क बिल्कुल नहीं होता और जादा तर दर्द तब होती है जब डाई पुश की जाती है तो बहुत अच्छे सेंटर में ऐसी विवस्ता है या होनी चाहिए जिसमें ये डाई टेस्ट बिहोश करके किया जाए ताकि पेशन को दर्द महसूस ना हो बाद में ऐसी डाई का बॉडी में होने का कोई खास नुकसान नहीं है क्योंकि बाडी के मेकनिजम से ये धीरे धीरे अपने आपी बाडी इसको अब्जॉब करके खतम कर देती है या बाडी के जैसे एक्सक्रीट कर देती है बाडी से बाहर निकाल देती है और ऐसी डाई का बाडी में होने का साइंस के बेसिस पर बताया जाता है कि कुछ फाइदा भी होता है और जो patient tube test करवाते हैं उनकी fertility उसके बाद 2-3 महिने के लिए काफी अच्छी रहती है अगर ट्यूबें खुली हो अगर diet test से पता चलता है कि ट्यूबें बंध है तो अपने doctor से मिलना चाहिए वैं आपको आगे की रास्ते बताते हैं कि अब आग सॉली है या सिस्ट है या कुछ और भी चीज है जिसको दूरबीन के operation के द्वारा करेक्ट करने की जरूरत है तब हम HSG test से tube test नहीं करवाते हैं तब हम दूरबीन के operation के द्वारा भी चेक कर लेते हैं जिसमें हम दूरबीन के operation में जब मरीज अरड़ी ही बेहोश होता है हम जो है normal saline लेते हैं उसके अंदर कुछ blue color की methylene blue dye डालते हैं और वे dye हम जो है नीचे से पचेदानी के अंदर डालते हैं और पेट में हम दूरबीन के द्वारा चेक कर लेते हैं कि क्या ये dye जो है वो ट्यूबों के द्वारा अच्छे से बाहर आ गई है free flow के साथ बाहर आ गई है या नहीं अब dye test finally समझने की बात ये है कि दो तरीके से होती है एक simple method है जिसमें कम पैसे लगते हैं अगर हमें एक radiology center में जाते हैं तो 2000-3000 में ये टेस्ट हो जाता है और एक दूरबीन का operation है जो सिरफ इसलिए किया जाएगा कि अगर हमने कुछ औ और भी चेक करना होगा यो कुछ और भी ट्रीट करना होगा तो हम दूरबीन के operation के द्वारा भी डाय टेस्ट चेक कर सकते हैं तो जो ट्यूबों का test है वे जो है बहुत basic evaluation है fertility की treatment में काफी शुरू-शुरू में आ जाता है यानि कि अगर किसी को regular periods हैं husband के test ठीक हैं तो next level क treatment जो है वो ट्यूबों का test ही है पर लोग काफी काफी साल निकाल देते हैं जब तक वो ट्यूबों का test नहीं करते क्योंकि उनके दिमाग में इस चीज को लेके मित होते हैं कि ट्यूबों के test हमारे अंदर कोई खराबी आ जाएगी और ये वीडियो सिर्फ इसी कारण करके आगे चलें और अगर ट्यूबें बन हैं तो उसके हिजाब से हम आगे बताएं कि क्या क्या करना चाहिए और फाइनली मैं यही कहना चाहूंगी कि ट्यूबों की evaluation जो है जल्दी करवाने में ही फायता है अगर आपको इस वीडियो के बारे में कोई भी सवाल है तो गाइड कर सकें कि आपको कहा जाना है और क्या करना है आपका बहुत बहुत धन्यवाद